और भाई क्या हल चार आज की वीडियों बात करते हैं कि क्यूं ये अमबानी और अड़ानी जैसे लोग इंडिया में एक्जिस्ट ही नहीं करने चाहिए क्यूं इनका फोना एक थ्रेट है इंडिया के लिए देखो सीधा सीधा बात यहाँ पर आदा है इंकम डिस्ट्रीबिउशन का क्या फिर अगर इसे अलग सब्दिन बोला है तो इंडिया का वेल्ट डिस्ट्रीबिउशन बहुत खराब है आन लोग की इस देश में 100 लोग है और हर एक इंसान के पास एक एक रुपय जाने चाहिए यह मतलब कि इस देश के पास 100 रुपय है उसमें एक इंसान आता है जो इस देश से 40 रुपया लेके चले जाता है तो बाकि 99 लोगों को 60 रुपय में काम चलाना पड़ेगा न तुमी बताओ इससे क्या होगा इससे एक इंसान तो बहुत सादा अच्छे से रहेगा बहुत सादा वो ये खर देगा वो खर देगा गाड़ी खर देगा बंगला खर देगा ये देगा वो देगा पर चुब बच्चे वे निन्यान बे लोगे उनका क्या हो इंडिया में एक इंसान इतना जादा अमीर हो जाता और एक इंसान इतना जादा गरीब हो जाता है कि दोनों में से किसी का भी वोस हवासी नहीं है सबसे पहला चीज ये समझ लो कि अगर कोई भी इंसान बहुती जादा अमीर हो रहा है तो वो किसी दा किसी का हक चीन के ही अमीर हो रहा है ये हमेशा होता है कोई भी इंसान बिना किसी का हक चीने हुए हद से जादा अमीर नहीं हो सकता और एक इंसान जितना जादा अमीर गरीब होते जाएगा एक देश में अगर चितना ही जादा अमीर इंसान रहेगा उतना ही जादा गरीब भी होगा ये एक तुरत है जो हर जगा पर अपलाई होता है ये कॉंसेप्ट हर किसे को समझ भाना चाहिए तब भी लोगों समझ भाएगा कि वेल्थ डिस्ट्रिब्यू इतना जरूरी इसलिए है एकॉल होना इकॉल तो देखो तो बिल्कुल नहीं होसाथ एक तो मैं भी नहीं मानता ही हम्डर फर पर सबसे जरूरी चीज तो यह है कि हम लोग को ये और एक इंसान बहुती ज़ादा गरीब है एक देज के अंदर में, तो जो अमीर इंसान है, वो फिजूल खर्ची ज़ादा करेगा, वो फाल्तू की चीजों में पैसा ज़ादा इंवेश्ट करेगा, एक लगजरी गाड़ी खरीद लेगा, एक ये खरीद लेगा, वो खरीद में जाएगा बार में जाएगा necessities पर ध्यान नहीं देगा जरूरी चीज़ों पर ध्यान नहीं देगा और वहाँ पर जो करीब जो है वो तो ऐसी जरूरी चीज़े खरीद नहीं पा रहा है जब wealth distribution equal हो जाता है तब ये दोनों जो अमीर और करीब ये दोनों चाहेंगे कि हम द करीबना necessities पर कोई भी ध्यान नहीं दे रहा है ये है effect wealth distribution में गड़बड का इसलिए कहा जाता है कि wealth distribution जितना जादा equal हो 100% कभी नहीं हो सकता मैं साफ मान रहा हूँ जितना जादा equal हो उतना जादा अच्छा रहता है तो इसमें आप अमीर लोग ऐसा क्यों करते है अच्छो जादा अमीर हो जाते हैं और जो जादा गरीब रहते हैं गरी country में तो अमीर लोग खर देंगे यह यह लगजरी गाड़ी है इसका बस main reason यह दिखावा करने कि अगर कोई गरीब है तो अमीर लोग दो दिखाएंगे ही ना पैसे आए जारे उनके पास तुम दिखाएंगे देख ले मेरे बस गाड़ी है बंगला है वर जब वो जो गरीब इंसान है वो भी जब उनके बराबरी कहोगा तो वो लोग सोचेंगे कि अरे मैं अगर बंगला खरीद भी लो तो ये भी कुछ दिन बाद खरीद लेगा बंगला तो मैं बंगला खर्दू ही क्यों मैं काम कर इंडिया में रहने का कंडीशन और जो यह आप ओवर रॉल जो कंडीशन इंडिया को बहुत जल्दी इंप्रूव हो जाएगा और जो लोग जो जीडिपी जीडिपी करते रहते हैं देखो भाई जीडिपी भले ही बढ़ जाए अगर तुम सही से रहे नहीं पा रहे हो खाने को पता चले कि क्यों एक इक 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 वेल्ट डिस्ट्रिबूइशन होना बहुत जरूरी है अगर यह वीडियो अच्छा लगा और ऐसे इन्फॉर्मेटिव कॉंटेंट्स जाननी है तो चैनल को सब्सक्राइब करो लाइक करो और शेयर करो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जाय है जाय बहार